नमस्कार, अमन त्रिपाठी के साथ आप देख रहे हैं aam aadmi. कुछ कागजात ऐसे होते हैं जिनकी आजीवन जरूरत पड़ती है। ऐसा ही एक बेहद जरूरी दस्तावेज है जन्म प्रमाण पत्र। जी हां, तमाम सरकारी योजनाओं, शिक्षा संबंधी कामों और कई अन्य चीज़ों के लिए इसकी ज़रूरत पड़ती है। ऐसे में यह ज़रूरी है कि नवजात शिशु के जन्म के 21 दिनों के अंदर ही इसे बनवा लिया जाए। इसे बनवाने को लेकर क्या प्रक्रिया है, इसके बारे में लोगों को पता होना बेहद ज़रूरी है। आज की अपनी इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि जन्म प्रमाण पत्र बनवाने की प्रक्रिया क्या है। आपको बता दें कि ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही माध्यम से आप जन्म प्रमाण पत्र बनवा सकते हैं। ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही माध्यमों से जन्म प्रमाण पत्र को बनवाया जा सकता है। ज़रूरी नहीं कि इसके लिए हर राज्य में एक ही जैसी प्रक्रिया हो। ऐसे में हम आपको एक सामान्य प्रक्रिया बताने वाले हैं। तो चलिए जान लेते हैं कि कैसे करें ऑनलाइन आवेदन। अगर संबंधित राज्य की आधिकारिक वेबसाइट पर जन्म प्रमाण पत्र बनवाने की ऑनलाइन सुविधा है तो उस पोर्टल पर अपनी यूजर आईडी और पासवर्ड बनाकर आपको लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के बाद आपको जन्म प्रमाण पत्र संबंधी लिंक पर जाना होगा। आवेदन के फॉर्म में मांगी गई तमाम जानकारियों को बिल्कुल सही सही भरें, साथ ही मांगे गए दस्तावेजों को भी अपलोड करें। इसके बाद फॉर्म को सबमिट कर दें। ये ज़रूरी है कि सबमिट करने के बाद आपको जो रजिस्ट्रेशन नंबर मिला है उसे अपने पास आप नोट कर लें। अब ऑफलाइन आवेदन करने की प्रक्रिया को भी जान लेना ज़रूरी है। जन्म प्रमाण पत्र को ऑफलाइन माध्यम से बनवाने के लिए सबसे पहले आवेदन फॉर्म लेकर आएं। इसमें मांगी गई सभी जानकारियों को बिल्कुल सही सही भरें। इसके अलावा जो भी आवश्यक कागजात मांगे गए हैं उन्हें आवेदन फॉर्म के साथ अटैच कर दें। पूरी तरह से बिना गलती के भरा गया आवेदन फॉर्म तहसील में जमा करा दें। इस पूरी प्रक्रिया के बाद कुछ ही दिनों में नवजात का जन्म प्रमाण पत्र बन जाएगा। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये वीडियो? COMMENT सेक्शन में COMMENT कर अपनी राय ज़रूर दें। आगे भी आपके साथ जुड़ेंगे कुछ ऐसे ही वीडियोज को लेकर। तब तक के लिए बने रहें हमारे साथ, देखते रहें aam aadmi. धन्यवाद।